अब हर जुम्मे की नवास पे मैं यहां पुरानी हवेले में बैठने का वो जो पुराना रिवाज है इसको मैं जारी रख रहा हूं और हर फ्रेडे मैं आता हूं अधर हमारे आफिसर्स भी मक्का मस्जिद और पुरानी शहर के जितने भी एरियाज हैं यहां पे बंदोबस लगाना पड़ता है लगा कर काफी महनत करके यहां पे शांती और अमन काइम रख रहे हैं उनको मैं बुबारक बात देता हूं क्योंकि यहां पर हर चीज़ पर निगाह लगाना हर चीज़ का ट्राक करना काफी मुश्किल काम है पर रात दिन महनत करके हमारे DCP, ACP और इंस्पेक्टर, सब लोग पैट्रोल जो हैं पैट्रोल में जो काम करते हैं सबी लोग काफी महनत कर रहे हैं और मैं पबलिक का भी यह जो अवाम यहां के पुरानी शहर के हैं उनको मैं अपील करत करता हूं कि आप अच्छा साथ दे रहें पुलिस का और भी आगया कर आप और अच्छा हमको इन्फोमेशन देंगे या हमारा साथ देंगे यह क्राइम कंट्रोल करने में आप हमारी मदद करेंगे तो बहुत ही अच्छा और हम काम कर सकते हैं आज कल यह नशीली दवायों क के बारे में काफी सीरियस से हम करवाय कर रहा हैं एक तरफ एन्फोर्समेंट करने के लिए एक नया विंग हमने शुरू किया इसका नाम है नार्कॉटिक्स इन्फोर्समेंट विंग जिसमें जो यह नशीली दवायों जो मॉंबए गोवा आइसे महां से ये हेरोईन या कोकेन जैसे ड्रग्स हैं वो लेकर आते हैं एक तरफ दूसरे तरफ ये वाईजाग या उरिस्टा से गांजा का जो तफसीन होता है वो यहाँ पर लेकर आके लोग बेचते हैं उसको तो हम उसकोर काफी सक्ति से करवाई कर रहे हैं काफी गैंक्स हमको मिले हैं और काफी डिर जो है पैदा हो चुका है तो इसको हम जारी रखेंगे दूसरी तरफ हम आवैरनेस कैम्पेंड भी कर रहे हैं क्यों कि गली-गली में जा कर हर बस्ती में जाकर लोगों को समझाना चाहते हैं कि ये इससे हमको नुकसान क्या-क्या है और इसे माबाप भी अपने बच्चों को समझाना चाहिए और हमारा साथ इसमें ये कैम्पेंड में देने के लिए मैं सब को गुजारिश करता हूँ और आगे चलकर भी जो हम और कमिटीज बनाएंगे या ये रौडीज का एक्टिविटी जो है साउच जोन में उनका हो या सकती से जो जो ट्राफिक मैनेजमेंट हो हर चीज में मैं अवाम का साथ चाहता हूँ तो इस अफसर पर सबको मैं शुक्रियादा करते हैं यह यह अफवाएं जो है लोग पहलाते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है वो कर्मानगाट में जो हुआ वही रात हमारे टीम्स हमारे लोकल आफिसर्स टासफोर्स वाले सब जो भी इसमें थे उनको पकड़ लिये थे और वहा अपनी कारवाई की थी सबको अरेस कर लिया था और कोई ऐसा कुछ नहीं है थोड़े लोग इसमें जुटे रहते हैं कि कुछ ना कुछ प्रॉब्लम करें अफवाए फैलाए कुछ ना कुछ कारवाई करें जिससे जो अमन से जो रह रहे हैं उनको डिस्टब करने के लिए म हम ज़रूर आगे चलके भी इतना ही मैनत करेंगे और अमन कायम रखने के लिए सब कुछ करेंगे